कि अगर तेलंगाना में सफाया हो रहा है बीजेपी का तो उत्तपदेश भी पीशे नहीं रहेगा आप अपने प्रदेश से हटाईए यूपी से हम लोग मिल करके उनको हटाने का काम करेंगे हम यूपी वाले यही जानते हैं कि जिनें प्रदान मंतरी बनना है वो उत्तपदेश जरूर आते हैं इसलिए आपने देखा होगा गुजराश से उत्तपदेश आए अगर गुजराश से प्रदान मंतरी बन सकते होते हैं तो शायद गुजराश वो नहीं छोड़ते लेकिन उत्त अप्रेश के साथ जो धोका हुआ है उसकी आप कल्पना नहीं कर सकते हैं मा गंगा हमारी पूजा का हमारी आस्ता का हमारी संस्किती की अस्थान है एक पानी का जहाद चला करके विलास्ता का जहाद चला करके नजाने क्या सब ने दिखा रही है सरकार और जिस मा गंगा को साफ हो जाना चाये था मा गंगा वैसी की वैसी है नदी साफ नहीं है नदी को साफ नहीं कर पाए मुझे खुशी एथवात की कि जब मैं मुख्यमंत्री था उस समой आपके मुख्यमंत्री जीने एक फैसा लिया था कि यहां पर किसानों के खेट तक और घरों में पानी पीने का कैसे इंतजाम किया जाए वो जो integrated irrigation system का आपने शुरुआत की मैं आपको बधाई देता हूँ और जंता को भी बधाई देता हूँ उनका धन्यवाद देता हूँ कि आपके प्रदेश से शुरुई योजना जहां पर खेट को पानी घर में पानी का इंतजाम किया वही तो भारत सरकार नकल कर रही है जो आज भारत सरकार नकल कर रही है वो कहीं न कहीं आपकी देन है जिस सरकार ने एक उधारण पेश किया हो और केबर इलिगेशन में और भी छेत्रों में मैं ऐसे सरकार के लोग को बढ़ाई देता हूँ आख खासकर मुख्यमंतिजी को बढ़ाई देता हूँ हमारे साथ मंचपर आपके सबसे प्रियनेता और यहां के मुख्यमंत्री आदेने केच चंसेकर राओ जी मंचपर उपसेद दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजिवाल जी पंजाब के मुख्यमंत्री श्री भगवत मान जी CPI के जनल सेकेटरी आदरे डी राजा जी और मंचपर उपसेद सभी BRS पार्टी के सभी वरिस नेता यहां पर इस सभा में उपसेद BRS पार्टी के संगठन के सभी पदादिकारी मिनिस्टर्स सांसद विधायक सभी नेता और बड़ी संख्या में जहां तक मैं देख सकता हूँ मुझे लोग ही लोग दिखाई दे रहे हैं सरी सर दिखाई दे रहे हैं मैं अगर बाई तरफ देखता हूँ मुझे लोग ही लोग दिखाई दे रहे हैं सरी सर दिख रहे हैं दाई तरफ देखता हूँ तो सरी सर दिखाई दे रहे हैं और मैं जब सामने देखता हूँ, जहां तक देख सकता हूँ, वहां तक मुझे लोग दिखाई दे रहे हैं, मैं इस इतिहासिक धर्ती पर, खंबम की इतिहासिक धर्ती पर, मैं आदे रहे हैं कि सियार साब का बहुत बहुत धनिवाद और आभार पिकड़ करता हूँ, का यहां पर इतनी बड़ी संख्या में आपने बुला करके, पूरे देश को एक संदेज देने का काम किया है, आज सुबह से लगातार हम लोग काम देख रहे हैं, मैं सामने जहां प अफिस बनी है, कॉंप्लेक्स बना है, एक यह उधारण है सरकारों के लिए, कि एक जगे कैसे अधिकारी बैठ सकते हैं और जनता को तकलीव और परिशानी नहीं होगी, एक ही जगे पर समस्या का समादान हो जाएगा, यह खंबम वो धरती है, जिसने हमेशा इतिहास बनान का काम किया है, यहां के लोगों ने बड़ी से बड़ी हुकूमत रही होगी, ताकते रही होगी, उनके खिलाफ अपनी आवाज उठाने का काम किया है, यहां के किसान, यहां के नौजवान, अगर किसान कभी इखटे हुए हैं, और अपनी आवाज को बुलंद करना पड़ा होगा तो यहां के किसान इखटे हो करके अपनी आवाद बुलंद करकर के उस समय की हुकुमत को हिलाके रख दिया मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में जो हालात हैं देश के जिन परस्षितियों से हम लोग गुजर रहे हैं जहां भारत सरकार और खाजकर भारती जनता पार्टी जिसकी सरकार दिल्ली में है एक एक सरकारें जो चुनी ही उनको परिशान कर रही है चाहे वो आपकी सरकार हो और चाहे आपके बियरेस की पार्टी की सरकार हो जो सहोग और जो मदद और जो लोगतंत में सम्मान मिलना चाहिए वो सरकार सम्मान नहीं दे पारी समय समय पर रुकाबट कैसे पैदा हो नेताओं को कैसे परिशान किया जाए उनके खिलाफ क्या साजिश की जाए उनके विपश्च के लोग जो उनके सामने खड़े हो करके सवाल पूस्ते है उनको किस सड़यन से उनको दबाया जाए उनकी छवी कैसे खराब की जाए ये भारती जनता पार्टी की सोची समझी सी रणनीत के तहित काम कर रहे है जो संसाएं हमें न्याय देना चाहती है जहां से हम न्याय के लिए पुकार सकते हैं उन संसाओं को भी दबाब बनाने का काम अगर कोई कर रहा है तो भारती जनता पार्टी कर रही है अभी कली भारती जनता पार्टी की मीटिंग खतम हुई है और उन्होंने का कि चार्सो दिन बाकी है हमें तो लगता था कि ये सरकार तो वो है जो दावा करती थी कि हटेगी नहीं अब तो वो सुएं सुएकार कर रही है कि अब चार्सो दिन है जो सरकार अपने दिन गिनने लगे जो सरकार अपने दिन बताने लगे समझ लो ये 400 दिन बाद सरकार रुखने वाली नहीं है अब तो 399 दिन बचे हैं और जैसा कि भारती जनता पार्टी का समय समय पर जो बुनियादी मुत्ते हैं कि महंगाई कैसे कम हो गुरोजगारी कैसे कम हो हमारे लोग जो भारत शोड़ करके चले जा रहे है कुछ लोग तो अपनी खुशाली के लिए जा रहे है लेकिन बड़ी संक्या में लाखों लोग ऐसे हैं जो धन दौलत उनके पास हैं वो इस देश में रहना नहीं चाते क्योंकि ये सरकार उनको रहना नहीं देना चाहती इनके पास बुनियादी ठोस मुद्दे जो किसान की जरुवत के वो नहीं पूरे कर रहे हैं आपको सबको याद होगा यही बीजेपी के लोगों ने कहा कि हम किसानों की आए 2022 तक दोगनी कर देंगे किसान की आमदनी दुगनी हो जाएगी हालां कि 2023 शुरू हो गया है लेकिन मुझे तो यह लगता है किसान की तकलीफ और परिशानी को देख करके इन भारती जनता पार्टी के लोगों का 2022 सभी खतम नहीं होगा इनका 2022 खतम नहीं होगा 23 आगिया 24 आजाएगा लेकिन भारती जनता पार्टी ने जो वादा किया था कि 22 तक हम किसानों की आए दोगनी कर देंगे वो अभी दोगनी नहीं हुई है हमारा किसान तकलीफ और परिशानी में है उसको वादा तो कर रहे हैं लेकिन जो बुनियादी उसे मदद मिलनी चीए वो मदद नहीं मिल पारी है यह हमारा जो नौजवान देहाई दे रहा है यह नौकरी और रोजगार की तलाश में अपना भविस्त चौपट कर रहा है यह सरकार कोई ठोस कदम नहीं उठा पा रही आपका प्र籍स में तो सरकार है जहां मुक्हिमंत्री काम कर रहे हैं लेकिन हम तो अपने प्र laisse में देखते हैं जहां पर बड़े पेमाने पर बरोजगारी है जैसे इंशनाव आगया है इन्होंने तत्य कर लिया है कि जगे जगे इंवेस्टमेंट मीट करेंगे वैसे तो समय समय पर देश के लोग और देश के जो नेता होते हैं वो G20 की अद्धेश्टा कर रहे हैं लेकिन इस बार इन्हें मौका मिला है अद्धेश्टा करने का मुझे लगता है कि केबल चुनाव के लिए इपरचार करेंगे उसमें कोई ठोस कदम ने उठाएंगे इसलिए आज जब हम इतनी बड़ी संख्या में लोगां के सामने खटे हुए हैं जहां मुझे लोगी लोग दिखाई दे रहे हैं उनके सामने मैं कह सकता हूँ कि अगर तिरंगाना में सफाया हो रहा है बीजेपी का तो उत्तपदेश भी पीशे नहीं रहेगा आप अपने प्रदेश से हटाईए यूपी से हम लोग मिल करके उनको हटाने का काम करेंगे हम यूपी वाले यही जानते हैं कि जिनें प्रधान मंतरी बनना है वो उत्तपदेश जरूर आते हैं इसलिए आपने देखा होगा गुझराश से उत्तपदेश आए अगर गुझराश से प्रधान मंतरी बन सकते होते हैं तो शायद गुझराश वो नहीं छोड़ते लेकिन उत्तपदेश के साथ जो धोका हुआ है उसकी आप कल्पना नहीं कर सकते हैं मा गंगा हमारी पूजा का हमारी आस्ता का हमारी संस्किती की अस्थान है एक पानी का जहाद चला करके विलास्ता का जहाद चला करके नजाने क्या सब ने दिखा रही है सरकार और जिस मागंगा को साफ हो जाना चाये था मागंगा वेसी की वेसी है नदी साफ नहीं है नदी को साफ नहीं कर पाए मुझे खुशी बाद की कि जब मैं मुक्हिमेंटरी था उस समय आपके मुक्हिमेंटरी जी ने एक पैसा लिया था कि यहां पर किसानों के खेट तक और घरों में पानी पीने का कैसे इंतजाम किया जाए वो जो integrated irrigation system का आपने शुरुआत की मैं आपको बधाई देता हूँ और जनता को भी बधाई देता हूँ उनका धन्यवाद देता हूँ कि आपके प्रदेश से शुरुई योजना जहां पर खेट को पानी घर में पानी का इंतजाम किया वही तो भारत सरकार नकल कर रही है जो आज भारत सरकार नकल कर रही है वो कहीं न कहीं आपकी देन है जिस सरकार ने एक उधारन पेश किया हो और नकेबर इलिगेशन में और भी शेत्रों में मैं ऐसे सरकार के लोग को बढ़ाई देता हूँ आख खासकर मुख्यवन्तिजी को बढ़ाई देता हूँ जहां इतना विकास हो रहा हो वहीं भारती जन्ता पार्टी के लोग देश को पीशे ले जाना चाहते है इसलिए आज जरूरत है प्रोग्रेसिव नेताओं की प्रोग्रेसिव सरकारों की और मुझे उमीद है कि जिस तरीके से भारती जन्ता पार्टी ने देश को पीशे कर दिया है हर चीज़ में हम सम मिल करके जो मंचवेर बैठे हैं और प्रदेसों में भी हैं जो साथ मिल करके काम करेंगे तो देश को एक नई सरकार भी और नए तरह का एक प्रोग्रेसिव अजन्डा दे करके देश को आगे लिजाने का काम करेंगे मैं एक बार फिर बढ़ाई देता हूँ कि आपने जितना प्रचार करना चाहिए था आपने भगवान विश्नु उनके अवतार भगवान नरसिमा जी का जो मंदिर का निडमार कराया मैं आपको बढ़ाई देता हूँ आपने काम ज़्यादा किया प्रशार कम किया लेकिन कुछ लोग तो ऐसे हैं जो काम कम प्रशार ज़्यादा करते हैं इसलिए जब ही अभी हम लोगों ने तिवहार भी मनाया है हमारे हाँ मकर संक्रांती का तिवहार तब मनाया जाता है जब सूर्य उत्राइंड हो जाता है अगर हम मकर संक्रांती मनाते हैं तो देश में अलग लग जगे अलग लग तिवहार मनाते हैं अगर सूर्य उत्राइंड हुआ है तो राजनी दच्छाएंड चली गई है और उत्छाएंड से अगर कोई चीज शुरू हुई है और अगर दच्छाएंड राजनी शुरू कर रहा है तो मुझे अमीद है कि आने वाले समय में बदलाब देश में आएगा और देश में एक नई सरकार होगी ये भारतिय जन्ता पार्टी के लोग नहीं रहेंगे क्योंकि इनके पास भर्म और जाल फैलाने के अलाबा कोई रासा नहीं है ये समय समय पर भर्म फैलाते हैं समय समय पर जाल फेकते हैं ये भारतिय जन्ता पार्टी भर्म जाल पार्टी है इससे साथधान रेना हम लोग तो साथधान करी रहे हैं लेकिन आप लोग भी साथधान करना जिससे देश में एक नया परिवर्टन आए मैंनी शब्दों के साथ आप सब का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ बधाई देता हूँ इस एतिहासिक धर्थी पर जो एतिहासिक जनसवा हुई है उसके लिए बहुत-बहुत-बधाई और यहाँ पर जितने भी दूसरे दलों के नेता हैं और एक बार फिर आपके मुक्हिमंत्री केसियार राओस साथ का बहुत-बहुत-बहुत-धनवाद और बहुत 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 बदाई हम सब को यहां पर एकटा करने के लिए और लाने के लिए बहुत बहुत धनिमाद आपका